Hello guys, welcome to all of you learn with me. स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learn with me में। दोस्तों, अगर आप हमारे channel पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे channel को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ इसे SUBSCRIBE कर लीजिएगा और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और अपने friends के साथ शेयर कीजिएगा। आज हम पढ़ने वाले हैं Syllogs का Part-5। इससे पहले हम लोगों ने Part-1, Part-2, Part-3 और Part-4 डिस्कस किया था। Part-1 में हम लोगों ने क्या पढ़ा था? सम और ऑल का concept पढ़ा था। उसके बाद क्या पढ़ा था? सम नॉट और नो का concept पढ़ा था। उसके बाद हम लोगों ने आइदर और नाइदर पढ़ा था, ठीक है। इसको हमने जानना सीखा था कि कैसे पहचानते हैं, है ना। उसके बाद हम लोगों ने पॉसिबिलिटी पढ़ा था, ठीक है। एक एक करके हम लोगों ने सारे concept डिस्कस कर लिए थे। आज हम पढ़ने वाले हैं निगेटिव पॉसिबिलिटी, ठीक है। निगेटिव पॉसिबिलिटी में Can never be वाला हम पढ़ेंगे, ठीक है। ये सब आज हम डिस्कस करेंगे। अगर अभी तक आप लोगों ने ये चारों वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लीज़ उसे जाकर देख लीजिएगा, क्योंकि कुछ भी पढ़ने से पहले हमें हमारा बेसिक क्लियर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। और एक एक करके अगर हम पढ़ते चलेंगे तो निगेटिव पॉसिबिलिटी बहुत आसानी से हमें समझ में आ जाती है, ठीक है। हम लोगों ने सभी पार्ट में क्या पढ़ा था, बहुत ही ईजी से दो, दो तीन concept पढ़े थे, जिससे कि क्या हो रहा था, पूरा पार्ट डिस्कस हो चुका था, ठीक है। तीन चार बातों का ही ध्यान रखा था हमने, जिससे कि हमने सारे क्वेश्चन सॉल्व कर लिए थे, ठीक है। आज भी हम वही करेंगे, बिल्कुल concept से जाएंगे, दो तीन बातें ध्यान रखेंगे जिससे निगेटिव पॉसिबिलिटी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। चलिए बिना देरी किए हम चलते हैं हमारे आगे की स्लाइड की तरफ। क्या लिखा है, if any conclusion it is not a possibility, can never और being not is are given then case is negative possibility case, ठीक है। क्या बोल रहा है कि ये सारे वर्ड अगर दिख गए, क्या दिख गया कि it is not a possibility, ठीक है, या फिर Can never be, ये सब दिख गया, Can never be या संभावना नहीं है, ऐसा नहीं हो सकता है, नहीं हो सकता, ऐसा कुछ भी लिखा हुआ दिख गया तो वो क्या रहेगा, निगेटिव पॉसिबिलिटी केस बनता है, ठीक है। सबसे पहले हमने क्या सीखा, पहचानना सीखा। ये सारे वर्ड्स अगर दिए हुए रहेंगे, Can never be, संभावना नहीं है, ऐसा नहीं हो सकता है, निगेटिव पॉसिबिलिटी है, तो ये क्या रहेगा, किसका केस रहेगा, निगेटिव पॉसिबिलिटी का केस बनता है, ठीक है। It is not a possibility मतलब पॉसिबिलिटी नहीं है, तो ये क्या हो गया, निगेटिव पॉसिबिलिटी का केस बन जाता है, ठीक है। सबसे पहले हम लोगों ने पहचानना सीख ली। अब चलते हैं हम हमारे स्टेटमेंट की तरफ। स्टेटमेंट ये लिखा है, हम वही बेसिक स्टेटमेंट से ही पढ़ेंगे। क्या लिखा है, some A are B, some B are C, no C is D. ठीक है, ये जान लिया अब हम अब हम लोगों ने स्टेटमेंट बना लिया, बिल्कुल इसी स्टेटमेंट से हम जानना सीखेंगे। ठीक है, अब चलते हैं कंक्लूजन की तरफ। कंक्लूजन ये रहा, दो कंक्लूजन दिए हुए हैं, आप देख सकते हैं क्या लिखा है। पहले कंक्लूजन को हम पहले सॉल्व करेंगे। क्या लिखा है, no A or B it is not a possibility. अब मैंने देख लिया यहाँ पे नॉट पॉसिबिलिटी दिख गया मुझे लिखा हुआ, मतलब ये क्या है, निगेटिव पॉसिबिलिटी का केस है। ठीक है, ये क्या आ गया मेरा, निगेटिव पॉसिबिलिटी का केस आ गया। अब जब मैंने देख लिया कि ये निगेटिव पॉसिबिलिटी है, अब सबसे पहले निगेटिव पॉसिबिलिटी में हम क्या देखेंगे, तो सबसे पहले हम क्या चेक करेंगे, अगर निगेटिव पॉसिबिलिटी जाने के लिए हम सबसे पहले जाएंगे पॉसिबिलिटी की तरफ। ठीक है, अगर मेरा पॉसिबिलिटी हो रहा है तो निगेटिव पॉसिबिलिटी इसका अपोजिट हो जाएगा, पॉसिबिलिटी है तो निगेटिव पॉसिबिलिटी नहीं होगी, और निगेटिव पॉसिबिलिटी होगी तो पॉसिबिलिटी नहीं होगी। कहने का मतलब ये है, अगर मैं सबसे पहले निगेटिव पॉसिबिलिटी के क्वेश्चन चेक करने के लिए क्या करूँगी, पॉसिबिलिटी देखूँगी, पॉसिबिलिटी सही आ गई तो निगेटिव पॉसिबिलिटी नहीं होगा, अगर पॉसिबिलिटी गलत आ गई तो निगेटिव पॉसिबिलिटी फॉलो करेगा। ठीक है, बस इसका पॉसिबिलिटी का अपोजिट है निगेटिव पॉसिबिलिटी। ठीक है, अगर पॉसिबिलिटी फॉलो कर रही तो निगेटिव पॉसिबिलिटी नहीं करेगी फॉलो, अगर पॉसिबिलिटी नहीं कर रही तो निगेटिव पॉसिबिलिटी फॉलो करेगी। ठीक है, तो चलिए अब हम इसको सॉल्व करते हैं। स्टेटमेंट यही था, some A are B, some B are C, some no C is D. ठीक है, ये स्टेटमेंट मैंने लिख लिया। अब क्या बोल रहा है इसमें, इसे अच्छे से बना लिया जाए। अब क्या बोल रहा है, नो ए इज़ बी। अब मुझे क्या चेक करना है, नो चेक करना है, किसमें किसमें चेक करना है, ए और बी में। ठीक है, ए और बी में नो चेक करना है। अब नो लिखा है और पॉसिबिलिटी और निगेटिव पॉसिबिलिटी में हम क्या करते हैं, नो को पेयर के साथ इसके चेक करेंगे, मतलब नो और सम दोनों चेक होगा। ठीक है, पहली बात नो चेक करूँगी अगर अब मैं, तो देख सकती हूँ ए और बी में नो है क्या, नहीं, मतलब नहीं आएगा। सम है क्या ए और बी में, ए और बी में सम है, मतलब एक भी सही तो पॉसिबिलिटी क्या हो गई, पॉसिबिलिटी क्या हो गई, गलत, तो पॉसिबिलिटी गलत तो निगेटिव पॉसिबिलिटी सही। ठीक है, इत-, इतना ही है बस, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है। हम सबसे पहले चेक करेंगे कि क्वेश्चन क्या बोल रहा है। कंक्लूजन में बोलेगा अगर नो तो हम क्या चेक करेंगे, सम और नो चेक करेंगे। सम और नो मैंने देख लिया, ए और बी में, ए बी में नो है नहीं, मतलब बिल्कुल नो नहीं है। सम है क्या ए बी में, है, मतलब सम फॉलो कर रहा है। ठीक है, नो फॉलो नहीं कर रहा, सम फॉलो कर रहा है। एक भी फॉलो करेगा तो क्या बोला था मैंने, पॉसिबिलिटी नहीं होगी। एक भी सही हो गया तो पॉसिबिलिटी गलत हो गई, और पॉसिबिलिटी गलत हो गई तो निगेटिव पॉसिबिलिटी सही हो गई। ठीक है, बस इतना ही है। क्या है इसमें, सबसे पहले हम चेक करेंगे पॉसिबिलिटी। ठीक है, नो सम ऑल और सम नॉट. ठीक है, इसका पेयर बना के हम चेक करेंगे। नो सम को मैंने चेक किया, एक भी सही आ गया तो पॉसिबिलिटी गलत हो जाएगी, ठीक है, और अगर दोनों गलत हैं तो पॉसिबिलिटी फॉलो करेगी, और पॉसिबिलिटी का अपोजिट ही है निगेटिव पॉसिबिलिटी। बस इतना ही ध्यान रखना कि पॉसिबिलिटी का अपोजिट क्या आएगा, निगेटिव पॉसिबिलिटी, ठीक है। पॉसिबिलिटी सही है तो निगेटिव पॉसिबिलिटी गलत, पॉसिबिलिटी गलत है तो निगेटिव पॉसिबिलिटी सही। तो हम लोग को इनडायरेक्टली क्या चेक करना है, सिर्फ पॉसिबिलिटी चेक करनी है। और पॉसिबिलिटी चेक करने के लिए क्या होना चाहिए, दोनों कंक्लूजन गलत होने चाहिए, ठीक है। तो चलिए अब हम सॉल्व करते हैं दूसरे कंक्लूजन को। पहला क्या आ गया मेरा, सही आ गया, ठीक है। Some A are B, some B are C, no C is D, ठीक है। पहला कंक्लूजन क्या आ गया मेरा, सही आ गया, ठीक है। No A is B, no A is B था नहीं, नो के साथ सम चेक होगा, सम ए इज बी है, है एक भी सही तो पॉसिबिलिटी क्या हो गई गलत, और जब पॉसिबिलिटी गलत हो गई तो निगेटिव पॉसिबिलिटी क्या हो गई सही, ठीक है। इसका आंसर क्या आ गया, सही, ठीक है। अब हम दूसरा कंक्लूजन सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। डायग्राम क्या था हमारे स्टेटमेंट का, some A are P, some B are C, no C is D, ठीक है। यही डायग्राम था। कंक्लूजन आप देख सकते हैं क्या लिखा हुआ है, some A are D it is not a possibility, not a possibility से पता चल गया निगेटिव पॉसिबिलिटी है। फिर मैंने देखा किसका पूछ रहा है, सम का, ठीक है। तो सम में क्या आ जाता है, सम और नो दोनों आते हैं, ठीक है। सम और नो दोनों आ जाएगा। पॉसिबिलिटी में सम का पेयर क्या हो जाता है, नो हो जाता है, तो नो और सम एक साथ चेक करेंगे हम किसके किसके बीच में, ए और डी के बीच में। अब मैं सम चेक करूँगी, ए और डी में सम दिख रहा है, बिल्कुल नहीं, ठीक है। नो और डी में क्या निगेटिव रिलेशन दिख रहा है, बिल्कुल नहीं, मतलब नो और सम दोनों गलत, दोनों गलत तो पॉसिबिलिटी सही, और जब पॉसिबिलिटी सही तो निगेटिव पॉसिबिलिटी गलत, ठीक है। तो पहले का आंसर क्या आया था सही, दूसरे का आंसर क्या आ गया गलत, ठीक है। दोनों गलत आ गए तो पॉसिबिलिटी क्या हो गई सही आ गई, और पॉसिबिलिटी सही आ गई तो निगेटिव पॉसिबिलिटी गलत आ गई। आई बात समझ में इतनी, ठीक है। तो चलिए अब हम चलते हैं हमारे दूसरे स्टेटमेंट की तरफ। क्या बोल रहा है, सम पी आर क्यू, मतलब कुछ पी क्या है क्यू है। फिर का क्या बोल रहा है, ऑल क्यू आर आर, मतलब सभी क्यू क्या है आर है। फिर बोल दे रहा है कि नो आर इज एस. अब मैंने बताया था नो में अगर बड़ा सर्कल निगेटिव रिलेशन रखता है तो अंदर वाले भी छोटे सर्कल क्या रखेंगे, निगेटिव रिलेशन, ठीक है। ये इनडायरेक्ट लाइन मैंने ड्रॉ कर ली। घर का मुखिया जब एस के यहाँ नहीं जा सकता आर, तो क्या क्यू जाएगा, बिल्कुल नहीं जाएगा, ठीक है। अब चलते हैं हम हमारे कंक्लूज़न की तरफ। स्टेटमेंट तो ड्रॉ हो गया, ठीक है। तो कंक्लूज़न ये रहा, क्या बोल रहा है, नो, तीन कंक्लूज़न देख रहे हैं आप, ठीक है। तीनों कंक्लूज़न को हम सॉल्व करना सीखेंगे। पहला कंक्लूजन क्या बोल रहा है आप देख सकते हैं, नो क्यू इज एस, मतलब कोई भी क्यू क्या है ऐसा ही है, it is not a possibility. अब मैंने देखा वर्ड नॉट अ पॉसिबिलिटी, मतलब ये क्या है निगेटिव पॉसिबिलिटी का क्वेश्चन, इतना समझ आ गया, ठीक है। अब नो पूछा है तो पॉसिबिलिटी वाले में नो और सम दोनों पेयर से चेक होगा, ठीक है। किसी किसके बीच में चेक करना है, क्यू और एस के बीच में, ठीक है। क्यू और एस के बीच में चेक करना है, तो क्यू ये रहा, एस ये रहा। आप लोगों को दोनों में सम दिख रहा है क्या, नहीं दिख रहा है, मतलब गलत। क्यू और एस में नो दिख रहा है, बिल्कुल दिख रहा है, इनडायरेक्ट लाइन, मतलब ये क्या है, नो सही है।
एक भी सही हो गया तो पॉसिबिलिटी गलत आ गई, और जब पॉसिबिलिटी गलत है तो निगेटिव पॉसिबिलिटी क्या रहेगी, बिल्कुल सही रहेगी, ठीक है। तो पहला कंक्लूजन क्या रहा है, फॉलो कर रहा है, ठीक है, पहला फॉलो कर रहा है, पहले लिख लिया मैंने कि फॉलो कर रहा है। इसका स्टेटमेंट का क्या था, सम पी आर क्यू था, फिर ऑल क्यू आर आर था, नो आर इज एस था, ठीक है। और ये इनडायरेक्ट लाइन हमने ड्रॉ कर ली, ठीक है, यही था ना स्टेटमेंट। अब चलते हैं हम दूसरा कंक्लूजन क्या बोल रहा है हमारा, some P are not S. अब क्या पूछा है, सम नॉट पूछा है, ठीक है। अब क्या पूछ रहा है, सम नॉट पूछ रहा है। तो सम नॉट जब पूछ रहा है तो हम क्या करेंगे, सम नॉट और ऑल दोनों चेक होगा, ठीक है। किसके किसके बीच में बोल रहा है, पी और एस के बीच में, आप देख पा रहे हैं क्वेश्चन से, ठीक है। अब क्या करना है हमें, इसमें निगेटिव पॉसिबिलिटी पूछा है तो क्या करेंगे, सबसे पहले पॉसिबिलिटी चेक करेंगे पी और एस के बीच में। पी ये रहा, एस ये रहा, ठीक है। पी से एस जाना है, ठीक है। पी से एस में ऑल दिख रहा है क्या, नहीं, मतलब गलत हो गया। पी से एस में सम नॉट दिख रहा है क्या, पी से डायरेक्ट निगेटिव रिलेशन है एस का, नहीं, ठीक है। पर पी के साथ कोई ऐसा बंदा जुड़ा है जो एस के साथ निगेटिव रिलेशन रखता है, बिल्कुल जुड़ा है। पी और क्यू यहाँ पे जुड़े हुए हैं, ठीक है, ये जुड़ा हुआ है पी और क्यू, और क्यू का एस के साथ निगेटिव रिलेशन, मतलब पी के इस हिस्से का भी क्या है इसके साथ निगेटिव रिलेशन है, मतलब सम नॉट क्या है, फॉलो कर रहा है, ठीक है। सम नॉट क्या है, फॉलो कर रहा है। अब दोनों में से जब एक भी सही आ गया तो पॉसिबिलिटी क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी, और जब पॉसिबिलिटी गलत हो गई तो निगेटिव पॉसिबिलिटी डेफिनेटली सही हो जाएगी, ठीक है। इतनी बातें आई समझ में। सम नॉट और ऑल में सम फॉलो कर रहा है, एक भी फॉलो किया तो पॉसिबिलिटी गलत, और पॉसिबिलिटी गलत तो निगेटिव पॉसिबिलिटी उसका अपोजिट, मतलब गलत का सही, सही का गलत। तो जब पॉसिबिलिटी गलत आ गई तो निगेटिव पॉसिबिलिटी सही आ गई, ठीक है। पहला भी फॉलो कर रहा है, दूसरा भी फॉलो कर रहा है, ठीक है। अब हम देखते हैं तीसरे स्टेटमेंट को, ठीक है। ये पी था, ये क्यू था, ऑल क्यू आर आर था, फिर नो आर इज एस थे, ठीक है, ये निगेटिव था, ठीक है। अब क्या बोल रहा है तीसरा कंक्लूजन, ऑल बोल रहा है। तो सबसे पहले मैंने देखा ऑल बोल रहा है तो ऑल और सम नॉट दोनों चेक होगा, ठीक है। ऑल और सम नॉट दोनों चेक होगा, किन के किन के बीच में, एस और पी के बीच में, ठीक है। पॉसिबिलिटी है क्योंकि ये निगेटिव पॉसिबिलिटी है, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले एस और पी की पॉसिबिलिटी चेक करेंगे। तो पॉसिबिलिटी के लिए सबसे पहले ऑल देखते हैं, एस और एस ये रहा, पी ये रहा, ठीक है। अब कहाँ जाना है, एस से पी जाना है। पिछले क्वेश्चन में हम पी से एस गए थे, इस क्वेश्चन में हम एस से पी जाएंगे, ठीक है। क्या बोल रहा है, ऑल पूछा है, एस और पी में ऑल दिख रहा है, बिल्कुल नहीं, ठीक है। एस और पी में ऑल दिख रहा है क्या, इन दोनों में नहीं दिख रहा है, मतलब गलत हो गया। अब सम नॉट दिख रहा है क्या, एस से पी जा रही हूँ, डायरेक्ट है क्या, निगेटिव रिलेशन नहीं है। क्या एस के साथ कोई ऐसा बंदा जुड़ा है जो पी के साथ निगेटिव रिलेशन रखता है, एस के साथ कोई ऐसा नहीं जुड़ा है यहाँ पे, एस क्या है, अकेला है, ठीक है। मतलब इसका क्या हो जाएगा, सम नॉट भी गलत हो जाएगा, ठीक है।
इनडायरेक्ट वे से भी एस और पी में निगेटिव रिलेशन नहीं बन रहा है, ठीक है। एस की तरफ से कुछ नहीं बताया गया, मतलब ये भी फॉलो नहीं कर रहा है, ठीक है। एस के साथ कोई ऐसा बंदा जोड़ नहीं जुड़ा है जो पी के साथ निगेटिव रिलेशन रखता हो, तो मतलब ये भी क्या हो गया, गलत हो गया। ऑल भी गलत, सम नॉट भी गलत, दोनों गलत मतलब पॉसिबिलिटी सही, ठीक है। दोनों गलत मतलब पॉसिबिलिटी सही, और जब पॉसिबिलिटी सही तो निगेटिव पॉसिबिलिटी गलत, ठीक है। जब दोनों गलत हैं तो पॉसिबिलिटी सही हो गई, और पॉसिबिलिटी सही हो गई तो निगेटिव पॉसिबिलिटी गलत आ गई, ठीक है। बिल्कुल सिंपल सा कॉन्सेप्ट था, पहला का सही आया, दूसरा का सही आया, तीसरे का गलत आ गया, ठीक है। ये तीन कंक्लूजन हमने सॉल्व किए। अब ऑप्शन में ऐसे तीन कंक्लूजन देके भी बोल सकते हैं कि, कि only first follow, only first and second follow, only second and third follow, ऐसे, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, फर्स्ट और सेकंड फॉलो को टिक कर देंगे, ठीक है। इतनी बात आई समझ में। इसमें हम लोगों ने क्या क्या सीखा, निगेटिव पॉसिबिलिटी चेक करने के लिए सबसे पहले हम लोगों ने देखा कि वर्ड दिया रहेगा नॉट पॉसिबिलिटी या फिर Can never be, ये सब मतलब निगेटिव पॉसिबिलिटी वाला क्वेश्चन है। क्वेश्चन देख लिया जब निगेटिव पॉसिबिलिटी का, तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, पॉसिबिलिटी चेक करेंगे, और अगर पॉसिबिलिटी सही तो निगेटिव पॉसिबिलिटी गलत, पॉसिबिलिटी गलत तो निगेटिव पॉसिबिलिटी सही, ठीक है। बस इतना ही छोटा सा कॉन्सेप्ट है, बहुत ईजी है, आप लोग देख सकते हैं कितनी आसानी से ये सॉल्व हो जा रहा है। मुझे उम्मीद है कि मैं जो समझा रही हूँ वो आप लोगों तक समझ आ रहा होगा, ठीक है। अब चलते हैं Can never be वाले कॉन्सेप्ट की तरफ, ठीक है। Can never be, इसमें दो टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Can never be में एक तो ऑल वाला पूछा जाएगा, एक सम वाला पूछा जाएगा, ठीक है। ऐसे पूछ लेता है all A can never be C, ठीक है, some A can never be C, ठीक है, ऐसा पूछेगा। यही दो ज़्यादा पूछे जाते हैं, इन दोनों में से भी ऑल सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, ठीक है। मोस्टली ऑल वाला ही देखने को मिलता है, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं इसकी, हम चलते हैं स्टेटमेंट की तरफ। स्टेटमेंट ये रहा, क्या लिखा, सम काउज आर डॉग, मतलब कुछ काउ क्या है, डॉग है, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, no dog is cat, no dog is cat. अब मैंने देख लिया दो सी दिख रहे हैं, तो पहले वाले को मैं काउ लिख लूँगी, दूसरे वाले को कैट लिख लूँगी, ठीक है, ताकि मुझे कंफ्यूजन ना हो। अब क्या बोल रहा है, ऑल कैट्स आर रेड, ठीक है, ऑल कैट क्या है, रेड है, ठीक है। अब बताओ कि डी और कैट में जब निगेटिव रिलेशन है तो रेड से निगेटिव रिलेशन होगा क्या, पूरा नो होगा क्या? नहीं। क्यों? क्योंकि इसका जो है अंदर वाले से इसकी बातचीत नहीं है, मुखिया से तो बातचीत हो सकती है, ठीक है। अंदर वाला एक बंदा है इनकी फैमिली का जो इससे बात नहीं करता है, पर हो सकता है बाकी लोग बात करते हों, ठीक है। तो हम अभी नहीं बोल सकते। तो अगर ये मैंने आप लोग को सिखा रखा है कि बाहर वाले सर्कल से अगर निगेटिव रिलेशन होगा तो अंदर वाले से भी होगा, पर अगर अंदर वाले से होगा तो ज़रूरी नहीं कि वो बाहर वाले से भी निगेटिव रिलेशन रखता हो, ठीक है। ये समझ में आया। अब चलते हैं हम हमारे कंक्लूज़न की तरफ। कंक्लूज़न ये रहा, ठीक है। इसको एक बार फिर से ड्रॉ कर लेते हैं हम, काउ डॉग कैट रैट, ठीक है। ये है हमारा काउ, ये हमारे डॉग, ठीक है। और क्या था, ये था हमारे कैट और ये थे हमारे रैट, ठीक है। इतना था, यही था ना। अब दो कंक्लूज़न आप देख रहे हैं, दो कंक्लूज़न लिखा हुआ है, ठीक है। दोनों को हम चेक करना सीखते हैं। All rats can never be cow. अब मैंने देखा पहले कंक्लूज़न में Can never be, ये तीन वर्ड दिख गए, मतलब मैं समझ गई कि ये किसका क्वेश्चन है, निगेटिव पॉसिबिलिटी का क्वेश्चन है, ठीक है। निगेटिव पॉसिबिलिटी का क्वेश्चन है। तो अब मैं क्या करूँगी, सबसे पहले ऑल में क्या चेक करूँगी, ऑल की निगेटिव पॉसिबिलिटी, ठीक है। All can never be लिखा मतलब ऑल की निगेटिव पॉसिबिलिटी, तो ऑल की पॉसिबिलिटी, ऑल की मुझे क्या चेक करनी है, निगेटिव पॉसिबिलिटी, ठीक है। तो अब सबसे पहले निगेटिव पॉसिबिलिटी के लिए हम क्या चेक करते हैं, पॉसिबिलिटी। तो ऑल के साथ किसका चेक होगा, सम नॉट का, ठीक है। ऑल के साथ किसका चेक होगा, सम नॉट का, ठीक है। ऑल के साथ मैं सम नॉट का चेक करूँगी। अब सम नॉट का चेक करूँगी। All can never be मतलब क्या समझा, ऑल की निगेटिव पॉसिबिलिटी। तो अब निगेटिव पॉसिबिलिटी के लिए हम क्या करते हैं, पॉसिबिलिटी चेक करेंगे, ठीक है। सबसे पहले क्या करेंगे, पॉसिबिलिटी चेक करेंगे। तो ये ऑल और ये सम नॉट, ठीक है। किनके किन के बीच में बोल रहा है, रेट और काऊ के बीच में, ये रेट और काऊ के बीच में, ठीक है। रेट और काऊ, काऊ ये रहा, रेट ये रहा, ठीक है। दोनों के बीच में आप लोगों को ऑल दिख रहा है क्या, नहीं, मतलब ऑल तो गलत आ गया। सम नॉट दिख रहा है, कहाँ से जाना है, रेट से काऊ की तरफ। रेट है, रेट से कोई ऐसा बंदा जुड़ा है जो काऊ के साथ निगेटिव रिलेशन रखता हो, बिल्कुल नहीं। कैसे देख सकती हूँ मैं, रेट के साथ जुड़ा कौन है, काऊ, कैट। रेट के साथ जुड़ा कौन है, कैट। कैट का किसके साथ निगेटिव रिलेशन है, डॉग के साथ। काऊ के साथ है क्या, नहीं, मतलब इसीलिए क्या हो गया, ये गलत आ गया। रेड के साथ कोई बंदा जुड़ा है, बिल्कुल जुड़ा है, कौन जुड़ा है, कैट। कैट का काऊ के साथ निगेटिव रिलेशन है, बिल्कुल नहीं। कैट का डॉग के साथ है, काऊ के साथ है क्या, नहीं। तो ये क्या हो गया, गलत। अब जब मैंने देखा कि दोनों गलत हैं तो पॉसिबिलिटी फॉलो करेगी, और जब पॉसिबिलिटी फॉलो कर रही तो निगेटिव पॉसिबिलिटी गलत हो जाएगी, ठीक है। पॉसिबिलिटी सही तो निगेटिव पॉसिबिलिटी गलत, इतनी बात आई समझ में। अब देखते हैं हम इसी का दूसरा कंक्लूजन, ठीक है। दूसरा कंक्लूजन क्या बोल रहा है, all rat can never be dog. अब भी ऑल का ही पूछा है, किसमें किसमें पूछा है, रेट और डॉग में, ठीक है। अब रेट और डॉग में पूछ लिया। अब मैंने देखा ऑल लिखा है तो ऑल और सम नॉट दोनों चेक होगा, ठीक है। किसमें किसमें चेक होगा, रेट में रेट से डॉग में, ठीक है, रेट से डॉग में हम चेक करेंगे। डॉग ये रहा, रेट ये रहा, दोनों में ऑल दिख रहा है क्या? बिल्कुल नहीं, ऑल है डॉग और रेट में नहीं है। अब देखना है मुझे सम नॉट रेट से डॉग में, रेट में क्या कोई ऐसा, रेट का डॉग के साथ डायरेक्ट है क्या निगेटिव रिलेशन? नहीं है। रेट के साथ कोई ऐसा बंदा जुड़ा है? बिल्कुल कैट जुड़ा है। कैट का डॉग के साथ निगेटिव रिलेशन है? बिल्कुल निगेटिव रिलेशन, मतलब ये क्या है, फॉलो करेगा। तो सम नॉट जब सही हो गया तो क्या हो जाएगा, दोनों में से एक भी सही हो गया तो पॉसिबिलिटी गलत, जब पॉसिबिलिटी गलत तो निगेटिव पॉसिबिलिटी सही, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई। All can never be में हम क्या चेक करते हैं, ऑल की निगेटिव पॉसिबिलिटी। अब जब पॉसिबिलिटी चेक करेंगे तो एक भी सही हो गया तो पॉसिबिलिटी क्या हो गई, गलत हो गई। अब जब पॉसिबिलिटी गलत तो निगेटिव पॉसिबिलिटी सही, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई। अब चलते हैं हम हमारे अगले स्टेटमेंट की तरफ, ठीक है। स्टेटमेंट ये रहा, क्या बोल रहा है, ऑल टीचर आर स्टूडेंट, ठीक है, ऑल टीचर्स आर क्या है, स्टूडेंट्स हैं, ठीक है। फिर क्या बोल रहा है, सम स्टूडेंट्स आर इंटेलिजेंट, कुछ स्टूडेंट क्या है, इंटेलिजेंट भी हैं, ठीक है। क्या बोल रहा है, नो इंटेलिजेंट इज़ बॉय, कोई भी इंटेलिजेंट क्या है, बॉय नहीं है, ठीक है। फिर क्या बोल रहा है, ऑल बॉयज़ आर हैंडसम, सभी बॉयज़ क्या है, हैंडसम है, ठीक है। अब ये क्या है, इंटेलिजेंट का बॉय के साथ निगेटिव है तो एच के साथ होगा क्या, हम नहीं बता सकते, ठीक है। तो ये क्या रहेगा, ऐसे ही रहेगा। उसके बाद जब इतना बना लिया हम लोगों ने तो अब क्या करते हैं, हम चलते हैं हमारे कंक्लूज़न की तरफ, ठीक है। कंक्लूज़न ये रहा, दो कंक्लूज़न देख रहे हैं आप। पहला क्या लिखा हुआ, some students can never be boys, दूसरा क्या लिखा है, सम है handsome can never be teacher, ठीक है। इसमें क्या पूछा है, सम नेवर बी, ठीक है, सम Can never be पूछा है। अब हमें ये ध्यान रखना है कि जब भी सम Can never be लिखा रहेगा मतलब क्या पूछ रहा है ये, सम Can never be मतलब क्या पूछ रहा है, सम नॉट, ठीक है। डेफिनेटली में मतलब सम, सम का दिया रहेगा, सम Can never be मतलब सम नॉट पूछ रहा है, ठीक है। ये इसमें सिर्फ यही ध्यान रखना है, हम कुछ भी इधर उधर चेक नहीं करेंगे, ये वो नहीं समझेंगे कि इसका उसके साथ रिलेशन क्या है, उसका इसके साथ रिलेशन क्या है, इसमें बहुत कन्फ्यूज़न हो जाते हैं, हम बहुत फंस जाते हैं। हम सिर्फ एक बात याद कर लेंगे कि सम Can never be मतलब सम नॉट की निगेटिव पॉसिबिलिटी, ठीक है। इसमें वही चेक करेंगे हम लोग। हम लोग क्या देखेंगे, सम Can never be मतलब सम नॉट की निगेटिव पॉसिबिलिटी। इस बात को बस ध्यान रखना है कि सम Can never be मतलब सम नॉट की निगेटिव पॉसिबिलिटी, ठीक है। सम की निगेटिव पॉसिबिलिटी नहीं, सम नॉट की निगेटिव पॉसिबिलिटी, ठीक है। इस बात को आप याद कर लीजिएगा कि कहीं पे भी अगर लिखा हुआ दिख गया सम Can never be मतलब सम नॉट की ही निगेटिव पॉसिबिलिटी पूछा है, ठीक है। ये वो फलाना ढिमकाना से बिल्कुल नहीं जाएंगे, बहुत कन्फ्यूज़न हो जाएगी, बहुत फंस जाएंगे, इसलिए हम सिंपल याद रखेंगे कि सम Can never be मतलब सम नॉट की निगेटिव पॉसिबिलिटी चेक करनी है, ठीक है। अब मैंने देखा पहला conclusion some students Are can never be boys, some can never be मतलब सम नॉट, ठीक है, सम नॉट। अब सम नॉट चेक करना है तो ऑल भी चेक करना पड़ेगा, किन के किन के बीच में, स्टूडेंट्स और बॉयज़ के बीच में, ठीक है। अब मैं चाहूँगी स्टूडेंट से बॉयज़ की तरफ, ठीक है। ऑल है क्या दोनों में? बिल्कुल नहीं है, मतलब गलत हो गया। सम नॉट है क्या? सम नॉट है कि स्टूडेंट और बॉयज़ में? स्टूडेंट का बॉयज़ के साथ डायरेक्ट रिलेशन नहीं है। इनडायरेक्ट है क्या? मतलब एस के साथ कोई ऐसा बंदा जुड़ा है जो क्या है बॉयज़ के साथ निगेटिव रिलेशन रखता हो, बिल्कुल एस के साथ आई जुड़ा हुआ है इंटेलिजेंट, जो कि बॉयज़ से क्या है निगेटिव रिलेशन बता बनाता है, ठीक है। मतलब इसका ये वाला हिस्सा क्या हो जाएगा, बी से निगेटिव रिलेशन बनाएगा, तो मतलब सम नॉट है, ठीक है। कैसे समझ में आया? मैंने देखा कि एस के साथ कोई ऐसा बंदा जुड़ा है, बिल्कुल आई जुड़ा है, जो क्या है बी से निगेटिव रिलेशन बनाता है, ठीक है। मतलब ये क्या हो गया, सही हो गया। तो सम नॉट क्या हो गया, फॉलो कर रहा है। अब दोनों में से एक भी फॉलो करेगा तो पॉसिबिलिटी गलत, दोनों में से एक भी सही तो पॉसिबिलिटी गलत, पॉसिबिलिटी गलत तो निगेटिव पॉसिबिलिटी सही, ठीक है। सम Can never be मतलब सम नॉट की निगेटिव पॉसिबिलिटी चेक करेंगे, इस बात को आप याद रख लीजिएगा, ठीक है। बहुत ही सिंपल है, बस इतना ही ध्यान रखना है कि सम नॉट की निगेटिव पॉसिबिलिटी। अब सम नॉट चेक करेंगे तो ऑल भी चेक करेंगे, एक भी सही तो पॉसिबिलिटी गलत, पॉसिबिलिटी गलत तो निगेटिव पॉसिबिलिटी सही, ठीक है। अब चलते हैं हम हमारे दूसरे कंक्लूजन को सॉल्व करने, ठीक है। क्या हो रहा है दूसरा कंक्लूजन, सम का हैंडसम और टीचर में पूछा है, तो सम का सम नॉट का पूछा है, सम Can never be मतलब सम नॉट, ठीक है। सम Can never be मतलब सम नॉट, सम नॉट हो गया। सम नॉट के साथ ऑल चेक करेंगे, किसमें किससे, एच और टी में, ठीक है, हैंडसम और टीचर में। अब देखूंगी मैं टीचर ये रहा, हैंडसम ये रहा, इसमें कहीं पे ऑल दिख रहा है क्या? बिल्कुल नहीं। इसमें निगेटिव रिलेशन है? नहीं। इनडायरेक्ट वे से टी के साथ कोई बंदा जुड़ा है, एस जुड़ा है, एस का है कि एच के साथ निगेटिव रिलेशन नहीं है, मतलब ये क्या है, गलत हो गया। दोनों गलत तो पॉसिबिलिटी सही, पॉसिबिलिटी सही तो निगेटिव पॉसिबिलिटी गलत, ठीक है। दोनों गलत तो पॉसिबिलिटी सही, पॉसिबिलिटी सही तो निगेटिव पॉसिबिलिटी गलत, ठीक है। अब आज की क्लास का सार क्या निकल के आया, हमने क्या सीखा इससे कि सबसे पहले हम कुछ वर्ड देखेंगे, अगर वो वर्ड दिख गया मतलब ये क्या है, निगेटिव पॉसिबिलिटी है, ठीक है। और क्या देखा हम लोगों ने, निगेटिव पॉसिबिलिटी के लिए सबसे पहले हम पॉसिबिलिटी चेक करेंगे, ठीक है। पॉसिबिलिटी सही हो जाएगी तो निगेटिव पॉसिबिलिटी गलत, पॉसिबिलिटी गलत हो जाएगी तो निगेटिव पॉसिबिलिटी सही, ठीक है। All Can never be मतलब, All Can never be मतलब ऑल की निगेटिव पॉसिबिलिटी, और सम Can never be मतलब सम नॉट की, ठीक है। All Can never be में ऑल की negative possibility, some can never be में सम नॉट की निगेटिव पॉसिबिलिटी, ठीक है। ये दो तीन बातें हैं जो ध्यान रखनी है। अगर हम लोगों ने इन बातों को ध्यान रख लिया तो हम क्या है इसको सॉल्व आसानी से कर सकते हैं, बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। हम लोगों ने एक एक पार्ट करके बहुत ही आहिस्ता से बहुत आराम से अपना पांच पार्ट कंप्लीट कर लिया है, जिसमें हम लोगों ने सब कुछ सीख लिया है। सम नॉट ऑल नो नो सम ये सीख लिया था दो पार्ट में, तीसरे में आइदर और चौथे में पॉसिबिलिटी, पांचवें में निगेटिव पॉसिबिलिटी, ठीक है। यहाँ तक का मुझे उम्मीद है कि आप लोग का एक एक पार्ट बिल्कुल आसानी से क्लियर हो गया होगा। अब हम अगले पार्ट में पढ़ेंगे डज नॉट फॉलो और डेफिनेटली डज नॉट फॉलो, ठीक है। वो वैसे हमेशा मेंस में पूछा जाता है डेफिनेटली डज नॉट फॉलो, पर हमें क्या है क्लियर करना होगा, ठीक है। तो चलिए अब हम यहाँ पे क्लास को एंड अप करते हैं। Till then keep learning, keep practicing, thank you and bye bye.